14 जून के Current Affairs में आप सब लोगों का स्वागत है। आज हम सब लोग 14 जून से रिलेटेड Current Affairs को डिस्कस करेंगे। तो आइए क्वेश्चन की ओर चलते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहला क्वेश्चन है अपना, हाल ही में यूजीसी ने विश्वविद्यालयों को साल में कितनी बार प्रवेश की अनुमति दी है? देखिए, जितनी भी यूनिवर्सिटी के एग्जाम होते हैं वो कौन करवाता है, किसके, कौन उसको हैंडल करता है, ये करता है यूजीसी, है ना। हाल ही में यूजीसी ने क्या किया है, अपना एक लिस्ट जारी किया। उन्होंने बताया है कि विश्वविद्यालय जितनी भी यूनिवर्सिटी है अब वो साल में दो बार अपने अंदर प्रवेश ले सकती है। मतलब जो जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं वो साल में दो बार क्या करवा सकते हैं, अपनी काउंसलिंग करवा सकते हैं, ठीक। तो यूजीसी का मीनिंग क्या होता है, ये होता है university grants commission, university grants commission, ये होती है इसकी फुल फॉर्म, ठीक। कब से कब एग्जाम होगा, देखिए कब से कब प्रवेश होगा, ये होगा एक, एक तो होता है जुलाई अगस्त, जो अपना नॉर्मल चलता रहता है ना, जुलाई से अगस्त, और जो सेकंड होगा वो होगा जनवरी से फरवरी, जनवरी और फरवरी। ये दो इन्होंने टाइमलाइन दिया है कि इन दो पे आप क्या कराओगे, आप एडमिशन करवाओगे, ठीक। तो आंसर क्या होगा, दो बार। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, टू है, हाल ही में किस कंपनी ने बाजार मूल्य में माइक्रोसॉफ्ट को पीछे छोड़ दिया? देखिए हाल ही में एक कंपनी ने क्या किया है, माइक्रोसॉफ्ट को पीछे छोड़ दिया ना, जो अपनी मार्केट वैल्यू होती है उसको क्या कर लिया है, माइक्रोसॉफ्ट से बढ़ा लिया है ना। तो कौन सी कंपनी है, देखिए वो है एप्पल कंपनी। कौन है, एप्पल। एप्पल ने हाल ही में क्या किया, माइक्रोसॉफ्ट को पीछे छोड़ दिया है, ठीक। तो ये जो मुकाम था इन्होंने कब हासिल किया था, 12 जुलाई की दोपहर को इन्होंने ये मुकाम हासिल किया ना। तो जो एप्पल है इसकी नेटवर्थ कितनी हुई है अभी, 3.3 ट्रिलियन डॉलर, ठीक। जबकि माइक्रोसॉफ्ट का कितना है, माइक्रोसॉफ्ट का है 3.2 ट्रिलियन डॉलर, ठीक। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है अपना, हाल ही में किसने महिलाओं की 200 मीटर फ्री स्टाइल में विश्व रिकॉर्ड बनाया? क्या बनाया, वर्ल्ड रिकॉर्ड अपना बना है। तो किसने किया है, वो भी महिलाओं की टीम में है ना। तो ये किया है एरियान टिटमस ने। किसने किया है, एरियान टिटमस ने ये मुकाम हासिल किया है। देखिए उन्होंने 200 मीटर की जो फ्री स्टाइल है कितने समय में पार की, ये की है एक मिनट बावन पॉइंट टू थ्री सेकेंड, ठीक। ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया महिलाओं के लिए, ठीक। तो इससे पहले क्या था, तो इससे पहले था एक मिनट बावन पॉइंट एट फाइव सेकेंड, ये पहले का था ना। इसको किसने किया था, इसको किया था मोलियो केलाघन। मोलियो केलाघन ने ये रिकॉर्ड बनाया था। अब इनके रिकॉर्ड को तोड़ दिया किसने, एरियान टिटमस ने ये रिकॉर्ड तोड़ दिया है, ठीक। ये कहाँ पर हो रहा था भाई, ये हो रहा था आपका ब्रिस्बेन। आप जानते हो कहाँ है ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में। कहाँ, ब्रिस्बेन में। ब्रिस्बेन की जो चैंडल एक्वाटिक Chandler aquatic centre में, है ना। इन्होंने वहां पर क्या किया, ये मुकाम हासिल किया है। I hope आपको समझ में आया। आइए चलते क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, कौन सा देश नाइट्रस ऑक्साइड एन टू ओ का दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बनकर उभरा है? देखिए ये बहुत ही चिंताजनक बात है ना। तो कौन है ये दुनिया का दूसरा? ये है भारत, अपना प्यारा भारत। ठीक, ये क्या बना है, दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बनकर उभरा है किसका, नाइट्रस ऑक्साइड का। तो पहले पे कौन है, पहले पे है चीन। फर्स्ट पे कौन है, चीन। ठीक, देखिए एन टू ओ बहुत ही खतरनाक है ये, ये एक क्या है, शक्तिशाली, बहुत ही पावरफुल ग्रीन हाउस गैस है। ये क्या है, पावरफुल, ये पावरफुल ग्रीन हाउस गैस है, है ना। जो देखिए अगर 2020 के डाटा का देखा जाए तो भारत पूरी दुनिया का लगभग 11% जिम्मेदार था। 2020 में इंडिया पूरी दुनिया का 11% क्या करता था, नाइट्रस ऑक्साइड उत्सर्जित करता था, दुनिया की बात करें, ठीक। और चाइना कितना था, 16 या इससे ज़्यादा था, ठीक। अच्छा, ये रिपोर्ट पब्लिश किसने की, किसने ये बताया कि दूसरा सबसे बड़ा स्रोत बनकर उभरा है, तो ये, ये किसने जारी किया? देखिए ये जारी किया है सिस्टम साइंस डेटा ने, ठीक। Journal earth, journal earth system science data, इन्होंने अध्ययन किया और अपनी ये जि-, जितनी भी चीज़ें थी इन्होंने उसको क्या किया है, जारी किया है, ठीक। कि अगर नाइट्रोजन, मेरी बात सुनिए, देखिए अगर इस समय बात किया जाए एन टू ओ ये लगातार क्या हो रही है, अपने वायुमंडल में बढ़ रही है, ठीक। 2022 में इसको देखा गया कि 2022 में इसका हाल क्या था, तो 2022 में इसके 336 पार्ट्स पर बिलियन, पार्ट्स पर बिलियन थे, है ना। शॉर्ट फॉर्म में इसको पी पी बी भी बोलते हैं ना। मतलब एक बिलियन में कितने पार्ट थे इसके एन टू ओ के, 336 पार्ट प्रेजेंट थे किसके, एन टू ओ के, ठीक। अच्छा, ये आता कहाँ से है, एन टू ओ आता कहाँ से? देखिए जब भी हम खेतों में नाइट्रोजन उर्वरक डालते हैं ना, कहाँ, खेतों में नाइट्रोजन फर्टिलाइजर, है ना, जिसको हिंदी में बोलते हैं उर्वरक, ऐसे कुछ नाम है, फर्टिलाइजर, है ना। तो इससे क्या है भाई, ये एन टू ओ का, नाइट्रोजन ऑक्साइड का क्या है, मुख्य कारण है, ये क्या है? नाइट्रोजन ऑक्साइड का मुख्य कारण है। ठीक, देखिए हालांकि आज भी जो ग्रीन हाउस गैस की जो प्रमुख गैस वो कार्बन डाइऑक्साइड है। क्या है? Carbon dioxide, CO two main gas है। लेकिन एन टू ओ का क्या इफेक्ट है? एन टू ओ जो है वो लंबे समय तक वायुमंडल में रहता है। एन टू क्या है भाई? ये लंबे समय तक वायुमंडल में रहेगा, लंबे समय तक वायुमंडल में रहता है, है ना, जिससे हमारा वायुमंडल क्या होता है? प्रदूषित भी होता है ना। इससे होगा क्या है? सीधी सी बात है, क्लाइमेट पे इफेक्ट आएगा। और हाल ही में देखा गया है कि जो एन टू ओ के कारण, किसके कारण? एन टू ओ के कारण जो ग्लोबल जो वार्मिंग हुई है उसमें टेम्परेचर कितना बढ़ा है? 0.1 डिग्री सेल्सियस। इसकी क्या हुई है? इंक्रीमेंट हुई है। 0.1 डिग्री सेल्सियस का क्या हुआ है? इंक्रीमेंट हुआ है। तो I hope आपको नाइट्रस ऑक्साइड से रिलेटेड कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर। देख क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में किस देश ने मंगल ग्रह पर थारिस ज्वालामुखी, ध्यान से देखिए थारिस ज्वालामुखी कहाँ पर है? मंगल ग्रह पर, में तीन नए क्रेटर खोजे हैं। क्रेटर क्या होता है? जो ज्वालामुखी के मुंह होते हैं ना, जो मुंह होता है जहाँ से ज्वाला निकलती है तो वो क्रेटर होते हैं ना। तो मंगल ग्रह पर थारिस ज्वालामुखी में तीन क्रेटर खोजे हैं। ठीक, ये किसने किया है? देखिए ये किया है अपने प्यारे भारत ने। तो भारत को जो मंगल पर इन्होंने थारिस ज्वालामुखी में तीन नए क्रेटर खोले हैं, है ना। इसकी सूचना किसने दी भाई? एक अहमदाबाद में, अहमदाबाद में एक क्या है लेबोरेटरी है, पी आर एल मतलब फिजिकल रिसर्च लेबोरेटरी, है ना, इसको बोलते हैं पी आर एल। इन्होंने क्या किया है अभी हाल ही में तीन क्रेटर खोजे हैं। कितने? तीन क्रेटर। कौन कौन से? एक है लाल क्रेटर, एक है लाल क्रेटर, है ना। लाल क्रेटर के बारे में बताया गया कि ये छः किलोमीटर चौड़ा है, ये छः किलोमीटर चौड़ा है। ठीक, इसी के पूरब में, इसके पूरब में, कहाँ? पूरब में, लाल क्रेटर के पूरब में ही मुरसान क्रेटर है। क्या है? मुरसान क्रेटर। इसके बारे में बताया गया कि ये दस किलोमीटर चौड़ा है, दस किलोमीटर चौड़ा है। और इसी के पश्चिम में, किसके? लाल क्रेटर के पश्चिम में तीसरा मिला है जिसको बोलते हैं हिल्सा क्रेटर, इसको बोला गया हिल्सा क्रेटर, है ना। ये भी लगभग कितना, दस किलोमीटर क्या है, ये चौड़ा है। ठीक, तो I hope आपको इस थारी ज्वालामुखी, किस ज्वालामुखी में? थारी ज्वालामुखी, किस पे? मंगल ग्रह पे। कितने क्रेटर? तीन क्रेटर खोजे गए। किसने खोजा? भारत ने। किस लेबोरेटरी में? पी आर एल ने, अहमदाबाद की P R L physical research laboratory ने। ठीक, कौन कौन से? लाल क्रेटर है, मुरसान क्रेटर और हिल्सा क्रेटर है। लाल के पूर्व में मुरसान और पश्चिम में हिल्सा क्रेटर। समझ में आया? आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर चलते हैं।
देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस राज्य ने मृदा स्वास्थ्य योजना शुरू की, है ना? मतलब सॉइल हेल्थ प्लान या स्कीम, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? सॉइल हेल्थ स्कीम, है ना। किस देश ने ये शुरू की? देखिए ये की है तमिलनाडु ने शुरू। किसने शुरू की है? तमिलनाडु ने। तमिलनाडु के जो सीएम है, सीएम कौन है भाई? M K Stalin. M K Stalin. इन्होंने हाल ही में क्या बोला है अभी, एक योजना लॉन्च की है जिसका नाम है मृदा स्वास्थ्य योजना। इन्होंने इनकी लैंग्वेज में क्या नाम है, उसका नाम है मुख्यमंत्री मनुईर काठू मनुईर मनुईर, ठीक, कापम का पोम, ये योजना शुरू की, ठीक। और इसका बजट कितना है? इसका बजट है लगभग 206 करोड़। 206 करोड़ का ये बजट है। उद्देश्य क्या है इसका? इसका उद्देश्य क्या है? देखिए इसका उद्देश्य पूरे क्षेत्र में मिट्टी के स्वास्थ्य और उर्वरता में सुधार करना, मतलब पूरे क्षेत्र में, तमिलनाडु के पूरे क्षेत्र में, रीजन में क्या करना है अभी, जो मिट्टी है, सॉइल है, मिट्टी के स्वास्थ्य और उर्वरता में सुधार करना, ये क्या है, इसका उद्देश्य है। तो I hope आपको ये समझ में आया। आइए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, सोलोस क्लास सिलीमा, जिनका हाल ही में एक विमान दुर्घटना में निधन हो गया, किस देश के उपराष्ट्रपति थे? देखिए ये थे मलावी के। किसके थे? मलावी के। ये क्या थे? उपराष्ट्रपति थे, ठीक। देखिए इनके साथ साथ नौ अन्य लोगों की भी क्या हुई है, जान गई है। नौ अन्य लोगों की भी क्या गई है, जान गई है, ठीक। देखिए इसकी सूचना दी है यहाँ इनके प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट कौन है? लाजरस चकवेरा। लाजरस चकवेरा, इन्होंने यही सूचना दी कि विमान का मलबा मिला है कहाँ? चिकगावा वन में मिला है। आइए अब क्वेश्चन नंबर एट की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में जीमैक्स, इसको बोलते हैं जे I am E x, चौबीस कहाँ शुरू हुआ? देखिए ये शुरू हुआ है योकोसुका जापान में। कहाँ शुरू हुआ है? योकोसुका जापान में। क्या की थी इसके बारे में सूचना आपको दी थी। एक ये था और एक रिमपेक था। क्या था? रिमपेक, ठीक, रिम ऑफ द पैसिफिक. तो ये दो बताया था और बताया था कि यहाँ से क्या हुआ है, I N S Shivalik रवाना हुआ है। किसके लिए? जिमेक्स एक्सरसाइज के लिए, ठीक, 2024 के लिए। देखिए ये इसका आठवां संस्करण है। कौन सा है? आठवां संस्करण है, ठीक। देखो जे मतलब होता है जापान, आई मतलब होता है इंडिया, जापान इंडिया, एम मतलब होता है मेरीटाइम, ठीक, एक्स मतलब होता है एक्सरसाइज, एक्स मतलब एक्सरसाइज, 24 मतलब 2024। ठीक, ये जापान इंडिया की क्या है, मैरीटाइम, मैरीटाइम मतलब समुद्री एक्सरसाइज है 2024 की। ठीक, आठवां संस्करण है योकोसुका जापान में ये हो रहा है। तो भारत की तरफ से I N S Shivalik ने ये क्या किया, इसमें भाग लिया है। आइए क्वेश्चन नंबर 9 की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 9 है, मिशन तृष्णा की घोषणा किस संगठन द्वारा की गई? देखिए हाल ही में मिशन तृष्णा की क्या हुई है, घोषणा हुई है। ठीक, ये किसके द्वारा की गई है? देखिए ये की गई है इसरो के द्वारा। किसके द्वारा की गई है? इसरो के द्वारा की गई है। देखिए ये एक joint Indo French, Indo French मतलब इसमें किसका सहयोग लग रहा है, फ्रेंच का सहयोग है ना, मतलब जो फ्रांस है उसके सहयोग से ये हो रहा है। ठीक, तो ये क्या है, joint Indo French infrared, infrared earth observation, earth observation क्या है, ये आपकी सैटेलाइट है। ठीक, तो ये किसके सहयोग से, इसरो किसके साथ मिलकर कर रहा है, फ्रांस के साथ कर रहा है। ठीक, इंफ्रारेड अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट मतलब ये इंफ्रारेड के थ्रू, अवरक्त किरणों के थ्रू क्या करेंगे, अर्थ को ऑब्जर्व करेंगे। ठीक, तो तृष्णा का फुल मीनिंग लिख लो, क्या होता है तृष्णा। तृष्णा का फुल मीनिंग होता है thermal infrared imaging satellite for high resolution natural resource assessment, यह है इसकी फुल फॉर्म। ठीक, ये होगा क्या, ये मॉनिटर करेगा अर्थ की सरफेस टेम्परेचर को। ये क्या करेगा, मॉनिटर करेगा अर्थ सरफेस टेम्परेचर, मतलब जो अपनी पृथ्वी है इसकी सतह के टेम्परेचर को मॉनिटर करेगा, और तो साथ ही साथ कि दुनिया के चारों ओर जो पानी है उसका मैनेजमेंट क्या हो रहा है इसको भी क्या करेगा, मॉनिटर करेगा। And water management around the earth, और अर्थ के चारों ओर पानी का क्या, वाटर का मैनेजमेंट क्या है, प्रणाली क्या है, है ना, इसको क्या करेगा, प्रबंधन क्या है, इसको क्या करेगा, ऑब्जर्व करेगा या मॉनिटर करेगा। ठीक, सैटेलाइट क्या करेगा, डाटा प्रोवाइड कराएगा किसको, क्लाइमेट इंपैक्ट से, मतलब क्लाइमेट से क्या क्या इंपैक्ट हो रही है, सैटेलाइट इसका क्या करेगा, डाटा प्रोवाइड करवाएगा। ठीक, थोड़ा इसरो के बारे में जान लेते हैं। इसरो की स्थापना हुई थी 15 अगस्त 1969 को। ठीक, हेडक्वार्टर कहाँ है आप लोग अच्छे से जानते हैं, हेडक्वार्टर है बेंगलोर कर्नाटका में, बेंगलोर कर्नाटका में इसका क्या है, हेडक्वार्टर है। सीएम वो चेयरमैन कौन है इनके? चेयरमैन हैं इसके एस सोमनाथ। एस सोमनाथ क्या है इसके चेयरमैन है। ठीक, आइए अपने क्वेश्चन नंबर टेन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, किस देश ने 700 मीटर पैदल यात्री राष्ट्रीय एकता पुल का क्या किया है, अनावरण किया है? देखिए ये क्या है, हंगरी देश ने। हाल ही में हंगरी ने क्या है, 700 मीटर पैदल चलने वाले एक पुल बनाया है, जिस पुल का नाम रखा गया है राष्ट्रीय एकता पुल। इंग्लिश में इसको बोलते हैं ब्रिज ऑफ नेशनल यूनिटी। क्या नाम है इसका? ब्रिज ऑफ नेशनल यूनिटी। ठीक है ना। ये बना किससे? देखो इसको कनेक्ट किया गया सिक्स केबल रोप से, कनेक्टेड बाय सिक्स केबल रोप्स, है ना। छह केबल रोप है, इसी से क्या किया गया, इसको कनेक्ट किया गया है। ठीक, इसको कहाँ बनाया गया है? इसको बनाया गया बिल्ड, कहाँ बनाया गया इसको? देखो इन्हीं की राजधानी जो यहाँ की कैपिटल है वहीं पर बनाया गया, उसी के रिवर पे, रिवर इन बुडापेस्ट। ये क्या है, यहाँ की कैपिटल है। ये क्या है, राजधानी है किसकी, हंगरी की। तो इसी की रिवर पे इसको बनाया गया है। ठीक, कॉस्ट कितनी आई है इसकी, कितनी लागत लगी है इसकी? लगी है four billion Hungarian forint, four billion Hungarian forint. ठीक, इतने बिलियन का ये क्या आया है, कॉस्ट आया है। ठीक, ये इसकी क्या है, करेंसी है। ये इसकी क्या है, करेंसी इस देश की, और ये इसकी क्या है, कैपिटल है। ठीक, यहाँ का प्रेसिडेंट कौन है? यहाँ का प्रेसिडेंट कौन? यहाँ के प्रेसिडेंट है थॉमस सुलियोक। थॉमस सुलियोक यहाँ के क्या है, प्रेसिडेंट है। तो आई होप आपको आज की क्लास अच्छी लगी होगी। अगर आपको क्लास अच्छी लगी तो इस क्लास को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए जय हिंद।